आज मैं इस वीडियो में आपनों को एक सेटिंग्स के बारे में बातने जा रहा हूँ इस कॉल्ड लिंक सेंसिटिविटी विद रिजोलुशन मैंने यूटुब में बहुत सारे वीडियो देखे हैं ते उसमें अच्छे से एक्स्प्रेंड नहीं किया हैं इसका मतलब है कि आप अगर डिवाइस चेंज नहीं करते हो मतलब आप एक ही डिवाइस पर हमेशाद गेम्स कहलते हो सो बिच पिसिकली हमारे समसब के लिए कॉमन है सो रीजिए इसको शुच करकर रखना है जो लोग जाधाथा तर डिवाइस चेंज करते रहते हैं उनके लिए ये ये स्विच आफ करना चाहिए और जो लोग devices change नहीं करते हैं, एक ही device से खेलते हैं, like 90% of the players, we just play with one device, right, so we should keep this on, and यह basically किया करता है, आपका game, आपका phone का जो resolution है, आपका device का जो resolution है, वो resolution के साथ, आपका जो sensitivity है, वो adjust करता है, like आपका device अगर छोटा रहेगा, तो आप अगर small area पे drag करोगे, तो उसका sensitivity कम र अगर long device यूज़ कर रहे है, जिस device का resolution जाधा बढ़ा है, like for example, आप tab यूज़ कर रहे है, तो उसमें आपका क्या होगा कि, उसमें sensitivity आपका बर जाएगा, so that is the thing, so यहाँ पे आप अगर main thing is, if you do not switch devices frequently, if you play in one device, so आप इसको switch on करके रखिए, and अगर आप देख रहे हैं कि तो आप थोड़ा scroll down करके नीचे, overall adjustment यहाँ पे देख सकते हैं, आप उसको switch off कर दीजिए, और यहाँ पे manually, आप एक game में जाए, game में जाके, यहाँ पे plus 5, minus 5 करके, किसी भी values को आप increase ये decrease कर सकते हैं, like this, for example, in the left hand side, we have the standard sensitivity, so guys, here we can do like this, 71, 2, 3, 4, 5, like this we can do, so ऐसे करके, like plus 5, 5, minus 5, ऐसे values करके adjust करिये, तो अप लिए यह easy रहेगा, so नहीं तो अगर अगर जादा value लगा देंगे, तो अगर गेम में अंदर जाएंगे, खेलेंगे, तो आपको दिक्कत आ सकता है, क्योंकि link sensitivity with resolution क्या करता है, तो आपका aiming थोड़ा सा खड़ाब कर सकता है, and like आपका जो तो ओवराल वाकिंग और रानिंग जो sensitivity रहता है, तो तो इसको थोड़ा सा इनहांस कर देता है, तो इसलिए इस सेटिंग्स को आपको आपको डिफिनिट्ली ओन करना चाहिए, क्योंकि नया सेटिंग्स आया है, तो इसमें थोड़ा सा इनहांस्मेंट आप्तिमाजाशन र यह वीडियो आपको क्लियार करता है, और बेसिक अडाउट विद इस सेटिंग्स क्योंकि यह सेटिंग्स बहुत ही कंट्रोफर्शियल था, मैंने बहुत सारे रिसर्च किये बहुत देखे तो लास्त में इसमें मेरे को क्लियर के लाइटी आई तो मैंने आप सोचा कि सब क लिए एक वीडियो बना देता हूं तो सबके लिए एजी रहेगा, so that's the thing guys, if you have any more doubts then you can definitely give it in the comments, और अगर ऐसा ही सेटिंग्स के बारे में यह कुछ बारे में, interesting updates और वीडियो आपको चाहिए, कोई doubts रहे है, तो उसके लिए clarification चाहिए, कोड मोईल गेम्स के related, तो you can definitely subscribe to my channel and turn on the bell for notifications, मैं comments पढ़ता रहता हूं और tutorial videos जल्दी जल बहुत सारे हिंदी में बनाने वाला हूं, so yes guys stay tuned, thanks, thank you soldiers and meet you in the battlefield